मेडिटेशन के बारे में पहुत से लोगों की गलत धरना है मेडिटेशन में एक्सेस करने से पहले आपको मेडिटेशन का बेसिक जान लेना चाहिए आपको यह जान लेना चाहिए आखिर आप मेडिटेशन क्यों कर रहे हैं अगर आपने कोई intention बना रखा है कि आपको कुछ हासिल करना है ध्यान की शक्ती से कुछ पाना है तो ऐसे में आपके 99% chance हैं कि आपको ध्यान में सफलता नहीं मिलेगी क्योंकि जहां पर कुछ करने जैसा word आ जाता है वो करने जैसा word इस physical world से जुड़ा हुआ है वे संसार समाज भौतिकता से जुड़ा हुआ है लेकिन meditation वो divine एसास है वो एक आलोकिक अनुभव है वहाँ पर आपकी नहीं चलती वहाँ आपके चाहने से कुछ नहीं मिलता लेकिन यह भी सकते है कि ध्यान का भ्यास करते करते एक दिन ऐसा आता है कि आपका ध्यान टुकडो में सधने लगता है अब जब ध्यान टुकडो में सधने लगे तो फिर आगे का मार्ग में मिलना संभव है और मुझसे कुछ लोग पूछते हैं कि लगातार ध्यान करने से कुछ अनुभव होने लगते हैं आपके अंदर कुछ यो भीतरी बद्राव होने लगते हैं, तो क्या एतिन ध्यान छोड़ने से ये सब कुछ नस्ट हो जाता है? देखे, पहली बात तो ये है, आप जो जान चुके हैं, फिर उसे भूलने का कोई उपाई नहीं है. अगर आप थोड़ी देर अकेले शान्त बैठ जाते हैं, अपने भीतर की खोज में लग जाते हैं, बस केवल यूँ ही बैठना, ऐसे ही, घेरे चिंतन में, समाज के उतल पुतल से एतम परे, आपके असपास जो हो रहा है, बस आप उसे केवल देख रहे हैं, और परयास कर रह हैं, अपने भीतर जाने का, भीतर भी बस शांती से देख रहे हैं, अकिर हो क्या रहा है, यह भी एक प्रकार का ध्यान है, आपके भातिक और शूशंतल पर शान्त होने पर, आपको कास्मिक एनरजी मिलने लगती है, तो मेरा कहने का मतलब यह है, आपके तोरह होने वाली को आपके intention पर कि फल आपको negative मिलेगा या positive तो इसी प्रकार से आप जो भी ध्यान करते हैं अब जाहें वो विबसना meditation हो या फिर किरिया योग हो या फिर बस ऐसे ही यूही बैठ जाना द्रस्टा भाव में इन सभी प्रकार के ध्यान में आपको कुछ शक्तियां मिलती हैं अब किस प्रकार की होती हैं मैं आपको बताता हूँ देखे एक ध्यानी जब ध्यान करता है तो एक सादक अपने ध्यान में जो कमाता है उसकी पहले कमाई होती है clarity of thoughts उसके विचारों में सपश्टता आ जाती है देखे आप तो जानते ही होंगे कि हम में से जादतर लोगों का द कुछ है करने को देखने को बहुत कुछ है जिसकी वज़े से हमारा brain multiple thoughts create करता है और यह thoughts इतने जादा हो जाते हैं कि एक के बाद एक एक के उपर एक सभी thoughts अशुद्या कहें unclear हो जाते हैं वहां सब कुछ धुंदला है कुछ भी clear नहीं दिखता इसलिए हमारे decision भी कभी clear नह होते हम decision making नहीं कर पाते तो जब आप ध्यान का भ्यास करोगे तब आप उस ध्यान की अवस्ता में जानोगे जहां आप पिल्कुल शान्त होकर बैटे हुए हैं शुरुबात में विचार आएंगे उन्हें आनिदो तब आप जानोगे कि आपका दिमाग आपके साथ जो खे लोगे या उनके बारे में सोचोगे तो और बेचेन होते चले जाओगे तो ध्यान में आपको इतनी clarity मिलने लगती है और जब आप भारी रूप से शान्त होने लगते हैं साथी साथ भीतरी रूप से भी शान्त हो जाते हैं तब आपके भीतर process of thoughts कम हो जाते हैं अब जब उ जाला benefit मिलता है clarity of thought का और ध्यान में आपको दूसरा फाइदा जो होता है वो होता है creativity का देखिए ध्यान की शक्ति आपको creative और intelligent बनाती है अब ज़रा गौर करना creativity और intelligence इसका मतलब ये नहीं कि आपको doctor बनना है engineer बनना है या कोई अच्छी उपादी प्राप्त करनी है doctor बनने के लिए आप वही पढ़ाई करते हैं जो लेडी लिखी जा चुकी है वहाँ आपने अपनी क्या खोच की आपने कितावों से जो घ्यान हासिल किया आप बेशक सभी किताबे याद रख सकते हो आपकी memory बहुत अच्छी हो एक बार कोई चीज देख लें उसे कभी न भूलें एक बार जो करते हुए देख लें आप तुरंत कभी भी कर सकते हैं ये creativity नहीं है ये copy है creativity का मतलब होता है कुछ ऐसा जो पहले कभी न खो जा गया हो जो सिर्फ आप ने खो जा हो आपके दिमाग की उपज हो और ध्यान का तीसरा फाइदा जो होता है वो होता है ये non-wage कैसे छोड़ सकता हूँ देखिए non-wage छोड़कर आप ध्यान करने जाएंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे उल्टा आप केवल ध्यान करते रहिए आप जो खाते हो से खाते रहिए इससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जैसे जैसे आपके भीतर ध्यान का उदय ह आपके हाथ में वो मास का टुकड़ा पकड़ते ही एक दया आ जाएगी आपके भीतर एक खयाल आ सकता है कि आप एक ऐसे बेजुवान जानमर को खा रहे हैं जिसने आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ा वो आपको जानता तक नहीं आपसे कोई मतलम नहीं लेकिन आप अपन जिस आने लगते हैं जिसकी वज़े से ये चीज़े स्वते ही छूट जाती हैं बस आपको पता होना चाहिए आपने अपने ध्यान में जो कमाया है उसका इन्वेस्टमेंट कैसे करना है आपको जल्दी गुसा नहीं आएगा आप हर एक परिस्तिती में शान्त होने लगोग हड़ बड़ा हड़ खत्म हो जाएगी एक डेंजर और गलत सिच्वेशन को भी बड़े ही आसानी से प्रेम से सुलजा लोगी और ध्यान से आपको चौथा बेनिफिट जो होता है वो आपको मांसिक रूप से होता है मतलब आपको थोड़ा थोड़ा ये नेचर का सिस्टम स ली जाती है अगर आपके शरीर में कुछ गड़बढ हो रही है तो आप उसे पहले ही समझने लगोगी कि ये गड़बढ क्यों हो रही है इसका इलाज क्या है साथ ही आप अपने आसपास दूसरे लोगों को भी केवल एक वर उन्हें देखकर बहुत अच्छी तरह से समझ पाएंगे उनका चहरा उनका हावडाव सिर्फ ये देखकर उनके मन में क्या चल रहा है आप ये जान पाओगे किसी भी व्यक्ति से एक वर बात करने के बाद आप जान पाओगे कि उसका सोचने का पैटर्न क्या है इसकी लाइफ में चल क्या रहा है मतलब ये है कि आप किस उसे सुनते हैं जो इस पर्ष करते हैं आपको इस फिजीकल वर्ल्ड में जो भी कुछ से तिखाई देता है वो सब कुछ आपको मया नज़र आने लगता है ध्यान की उर्जा से आपको अपनी इंद्रियों के परे की चीजेन उनका आभास होने लगता है एक एक कमाई हुई कमाई के बारे में बताने बैठ जाओं तो टॉपिक कभी खत्मी नहीं होगा यह तो केवल कुछ बेसिक ही था बाकी आगे की वीडियो में ध्यान की और भी शक्तियां और इनके फायदे के बारे में बताऊंगा और हाँ पिछली बार आपने जो भी कोमेंट्स किय थे उन में से बहुत सारे कोमेंट्स को मैंने पिक किया है तो उन सभी सवाल उपर आज ये अकल में वीडियो अपलोड हो जाएगा तो अगर आप वो वीडियो देखना चाते हैं तो हमारे दूसरे चनल आंसर वर्ल्ड को भी चेक कर सकते हैं उसका लिंक में पिन कोमेंट औ और डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दूंगा.